फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बिल्कुल ढाबा स्टाइल से ना आलू पालक की रेसिपी। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल हरा भरा। और फ्रेंड्स, बहुत से लोगों का क्या होता है कि जो पालक उबालते हैं ना येलो कलर होता है, यानी कि पीला पीला सा हो जाता है, वो बिल्कुल भी अच्छा भी नहीं लगता टेस्ट में और खाने में बिल्कुल बेकार लगता है। तो आज मैं आपको ढाबा स्टाइल या यूँ कहो कि मेरे स्टाइल से आप बनाइए ये आलू पालक की रेसिपी। गाइस, देखते ही आपके मुंह में पानी आएगा, तो वीडियो को ज़रूर फुल देखना। तो चलिए दोस्तों, देरी किस बात की, करते हैं video start. Hello everyone, welcome back to my channel Kunj ki rasoi. तो दोस्तों, बनाते हैं आलू पालक की ये रेसिपी। सो फ्रेंड्स, आलू पालक बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक गड्डी ले ली है पालक की। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से साफ़ करके रख लिया है ये पालक। अब इसको क्या करेंगे, 2-3 बार अच्छे से वॉश करेंगे, क्योंकि इसमें ना मिट्टी ज़्यादा आ जाती है। तो पहले इसको 2-3 बार अच्छे से वॉश कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, मैंने बहुत ही अच्छे से 2-3 बार ना अच्छे से वॉश किया है, इसकी सारी मिट्टी निकल चुकी है। तो अब हम इसको उबालेंगे। तो फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान रखना कि आप ना कुकर में बिल्कुल मत उबालना। आज हम आपको फ्राई पैन में उबाल के दिखाएंगे बिल्कुल नए तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक फ्राई पैन ले लिया है और यहाँ पे मैंने पालक डाल दिया है इसमें, ठीक है। इससे क्या होगा गाइस, बिल्कुल भी आपका जो पालक है ना मतलब पीला नहीं होने का। तो सारा पालक मैंने फ्राई पैन में डाल दिया है। अब यहाँ पे मैंने 4-5 कली ले ली है लहसुन की, तो ये बड़े साइज़ की हैं तो इसलिए मैंने यहाँ पे 4-5 ले लिए हैं और यहाँ पे रख दिए, ठीक है। और 2 हरी मिर्ची डाल दी क्योंकि मेरी तीखी ये बहुत ज़्यादा मिर्च है, इसलिए मैंने 2 ही लिए हैं, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और आधा इंच मैंने अदरक डाला है, ठीक है। अदरक डालने के बाद फ्रेंड्स, अब यहाँ पे नमक डाल देंगे उबालने में, ताकि जो आपका पालक है ना वो जल्दी भी उबलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है और थोड़ा सा डालेंगे पानी, ज़्यादा नहीं डालना है, आधा कप के करीब यहाँ पे पानी डाल दिया है मैंने। और इसको अब हम बॉईल करेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब इसको हम गैस पे रख देते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे गैस पे रख दिया ये फ्राई पैन पालक वाला। और फ्रेंड्स, इस तरीके से जब उबालेंगे ना तो आपका जो पालक है ना बिल्कुल भी पीला नहीं होगा, बिल्कुल ढाबा स्टाइल का स्वाद आएगा। तो चलिए अब एक प्लेट ढक के ना इसको मतलब ज़्यादा नहीं उबालना, करीब इसमें हम 5 मिनट तक ना इसको अच्छे से उबालेंगे। फिर 5 मिनट बाद ना इसको हम चेक करेंगे। लीजिए फ्रेंड्स, 5 मिनट हो चुके हैं और मैं आपको खोल के दिखा देती हूँ प्लेट को। तो ये देखिए, बहुत ही अच्छे से सारी चीज़ें उबल गई हैं। तो चलिए मैं आपको ना एक चाकू से निकाल के दिखाती हूँ, फिर हाथ से मैश करके दिखाऊंगी कितने अच्छे से उबल चुका है। ये देखिए गाइस, ये गर्म बहुत ज़्यादा हो रहा है। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से ये गल चुका है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, तो हमें इतना ही इसको उबालना है। और आप इसका कलर देख सकते हैं, बिल्कुल भी कलर इसका नहीं उतरा, यानी कि पीला नहीं हुआ है, फिर भी देखिए कितना हरा भरा एकदम बढ़िया हो गया है। तो चलिए अब गैस पे उतार देते हैं, फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, मैंने एक छलनी में इसको छान दिया है और आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो पालक है मेरा थोड़ा ही है, क्योंकि भाई ये थोड़ी छोटी फैमिली के लिए मैंने बनाया। आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाओ तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में इसमें बना सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं इसको पहले अच्छे से ठंडा कर लेती हूँ पालक को।
सो फ्रेंड्स, ये लीजिए पालक अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सी जार लेंगे, छोटा वाला लेंगे जिसमें हम चटनी बनाते हैं ना, वही ले लेंगे। और इसमें सारा पालक और जो लहसुन अदरक और हरी मिर्ची हमने डाली थी ना, वही डाल के और इसको ना अच्छे से इसका बहुत ही बढ़िया पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से इसका पेस्ट बन के तैयार हो चुका है। और आप कलर देखो, बिल्कुल भी नहीं उतरा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कलर एकदम हरा भरा है और बहुत ही बढ़िया लग रहा है और बिल्कुल ढाबा वाला बनने वाला है। तो चलिए दोस्तों, हमारा पालक तैयार हो चुका है। सो फ्रेंड्स, पालक में तड़का लगाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के ना आलू पहले से उबाल लिए थे। तो मैंने उबाल के ना छोटे छोटे पीसेस इसके कट कर लिए। तो भाई palak aloo बनने वाला है तो उसमें आलू तो जाहिर सी बात है डलेगा ही, ठीक है। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हरा धनिया कट कर लिया है, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे 3-4 कर लिया लहसुन की छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं, 2 प्याज भी छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने 3 ले लिए हैं बड़े साइज़ के टमाटर और वो भी मैंने कट करके रख लिए हैं। फ्रेंड्स इसमें ना palak aloo में आप टमाटर की क्वांटिटी ज़्यादा रखना, क्योंकि इसमें ना टमाटर का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। तो एक बार ट्राई ज़रूर करना और टमाटर ज़रूर डालना। तो चलिए तड़के की सारी तैयारी हो चुकी है, तो अब हम तड़का लगाएंगे। उसके लिए चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो फ्रेंड्स, गैस पे हमने कढ़ाई रख दी, फ्लेम को ऑन कर दिया है और यहाँ पे हमने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। फ्रेंड्स अगर आपके पास सरसों का तेल हो ना तो वो उससे ज़रूर तड़का लगाना, क्योंकि मेरे पास था नहीं ना, तो मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल से लगा ली। इससे भी टेस्ट बनता है, लेकिन जो सरसों का तेल में स्वाद आता है ना वो अलग ही आता है। तो चलिए पहले इसको अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। तो 1/4 चम्मच यहाँ पर जीरा डाल देंगे तड़के के लिए और इसको अच्छे से चटकने देंगे। अब यहाँ पे हम 1/4 चम्मच डाल देंगे मेथी दाना, इससे गाइस बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। थोड़ी सी हींग भी डाल देंगे, हींग से भी बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा हमारे आलू पालक में। तो चलिए अब इसको अच्छे से पहले हम सारी चीज़ों को तड़कने देंगे। तो लीजिए गाइस, बहुत ही अच्छे से तड़क गया है ना। तो अब यहाँ पे सबसे पहले डालेंगे लहसुन। लहसुन ना बहुत जल्दी भुन जाता है, इसलिए सबसे पहले हम लहसुन ही डालेंगे। ये देखिए, तो चलिए पहले लहसुन को अच्छे से हम भुनने देते हैं। लीजिए फ्रेंड्स, लहसुन अच्छे से भुन गया है तो यहाँ पे हम प्याज भी डाल देंगे। ये देखिए, प्याज डालने के बाद प्याज को पहले अच्छे से हम मिलाएंगे और फिर अच्छे से इसको हम भुनने देंगे। ये लीजिए, तो चलिए दोस्तों प्याज को भी हम अच्छे से भुनने देते हैं। सो फ्रेंड्स ये लीजिए, प्याज हमारी अच्छे से भुन गई है। तो यहाँ पे ना मैं 3-4 ले लूँगी लाल साबुत मिर्च। इसमें ना मैंने एक मिर्च के ना 2 पीसेस करे हैं और फ्रेंड्स इससे ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो चलिए दोस्तों ये भी अच्छे से भुन गई है, आप देख सकते हैं परफेक्ट। तो चलिए अब यहाँ पे जो हमने टमाटर कट करके रखे थे ना, वो टमाटर हम डाल देंगे। फ्रेंड्स मैं पहले भी बताई थी आपको, यहाँ पे ना टमाटर आप ज़्यादा क्वांटिटी में डालना, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है टमाटर से। तो ये लीजिए, मैंने सारे टमाटर डाल दिए। अब यहाँ पे ड्राई मसाले ऐड करेंगे।
सो फ्रेंड्स, ड्राई मसाले में सबसे पहले 1/4 चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर और आधी चम्मच हम डाल देंगे यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर। फ्रेंड्स, आप तीखा अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। और फ्रेंड्स, यहाँ पे 1 चम्मच भर के डाल देंगे धनिया पाउडर और 1 चम्मच भर के डालेंगे हम जीरा पाउडर। भुना हुआ जीरा पाउडर होता है ना, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और फ्रेंड्स, 1 चम्मच ही भर के डाल देंगे हम किचन किंग मसाला, इससे भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। आपके पास और कोई भी मसाले हो तो वो भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे स्वाद अनुसार डालेंगे नमक। अच्छा, नमक ध्यान से डालना क्योंकि हमने उबालने में भी डाला था, तो ध्यान में रखते हुए आप नमक इसमें ऐड करना है। तो चलिए सारे मसाले को अच्छे से पहले हम मिला लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे मसाले जले ना, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी इसमें डालेंगे। ये देखिए, तो करीब यहाँ पे मैंने 2 बड़े चम्मच पानी डाल दिया है। और डालने के बाद इसको पहले अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद फ्रेंड्स, इसको मसाले को ना अच्छे से भुनने देंगे ताकि जो हमारे टमाटर है ना वो अच्छे से गल जाए और मसाला भी अच्छे से भुन जाए। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से हमारा मसाला भुन के तैयार हो चुका है। और जो ऑयल है ना बहुत ही अच्छे से रिलीज़ हो रहा है। इसका मतलब ये कि हमारा परफेक्ट मसाला भुन गया है। अब इसी बीच में हम हरा भरा पालक डाल देंगे और कलर आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन है, बहुत ही बढ़िया आया है। और थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें जार में, और फिर जार में पानी डालने के बाद इसको हम इसमें डाल देंगे कढ़ाई में। फ्रेंड्स, पानी जब भी लोगे ना, डालोगे तो उबला हुआ पानी लेना, ठीक है, क्योंकि उबले हुए पानी डालने के बाद ना हमें ना इसको ना ज़्यादा खदकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने उबला ही पानी डाला है। और अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, आलू डाल देंगे, क्योंकि भाई palak aloo बन रहा है तो यहाँ पे आलू बनना डालना तो जाहिर सी बात है ज़रूर डालना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे आलू को। ये देखिए परफेक्ट। तो चलिए दोस्तों, अब इसको अच्छे से खदके लगने देंगे। तो ये लीजिए गाइस, बहुत ही अच्छे से इसमें खदके लग चुके हैं और जो हमारा palak aloo है ना बढ़िया बनके तैयार हो चुका है। देखने में कितना बढ़िया लग रहा है। तो अब यहाँ पे हम थोड़ा सा हरा धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे। ये देखिए गाइस, इससे ना बहुत ही अच्छा खुशबू आएगी इस palak aloo में, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए दोस्तों, आलू पालक बनके तैयार हो चुका है। तो फटाफट से फ्लेम को ऑफ कर लेते हैं और दूसरे बर्तन में इसको हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। इतने हम तड़के की तैयारी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, एक चमचे में मैंने यहाँ पे बटर ले लिया है और गैस पे रख के ना फ्लेम को ऑन कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम इस बटर को ना अच्छे से गर्म कर लेते हैं ताकि ये बिल्कुल मेल्ट हो जाए। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए बटर हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। अब तड़के में यहाँ पे थोड़ा सा हींग डालेंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो चलिए अब हम तड़का लगाते हैं। तो चलते हैं अपने palak aloo के पास। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम डाल देंगे मिर्ची 1 चम्मच भर के। आप चाहो तो यहाँ पर कश्मीरी मिर्च डाल सकते हैं और इसको अच्छे से हम मिला लेंगे और फटाफट से ये तड़का लगा देंगे। वाओ, कितना बढ़िया कलर आया है, कितना टेस्टी लग रहा है भाई, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है, इतना यमी यमी लग रहा है फ्रेंड्स। तो चलिए अब क्या करूँगी, इसको ना एक चम्मच से अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो तड़का है ना सारे में अच्छे से मिल जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, खुशबू की तो क्या बात करूँ, पूरे घर में इसकी खुशबू महक रही थी और मेरे घर में ना ये बहुत ही सबको पसंद आया। सच में जो नहीं खाता है ना गाइस वो भी खाएगा और एक रोटी की जगह ना 4-4 रोटी खाएंगे, 5-5 रोटी खाएंगे और उंगलियां चाट चाट के खाएंगे। मैं इसकी क्या तारीफ़ करूँ फ्रेंड्स, जब आप खाएंगे ना तब आप बताना। तो यहाँ पे थोड़ी सी मैंने हरे धनिया की पत्तियाँ भी डाल दी हैं, यहाँ पे देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो लीजिए फाइनल लुक। तो ये देखिए गाइस, गर्मा गर्म हमारा palak aloo बनके तैयार हो चुका है, बिल्कुल ढाबा स्टाइल, या यूँ कहूँ कि ये मेरे स्टाइल का है फ्रेंड्स। बहुत ही गजब लगा है, मतलब अगर इस तरीके से बनाएंगे ना तो हरा भरा तो बनेगा ही। तो फ्रेंड्स आप ना उंगलियां चाट चाट के खाएंगे, सच बता रहे हैं गाइस। एक बार ट्राई ज़रूर करना, घर में अगर मेहमान आ जाए ना तो ये वाली रेसिपी ज़रूर बनाना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। पालक पनीर को भूल जाइए और palak aloo को बनाकर खाइए, बहुत ही मज़ा आएगा, सच में बता रही हूँ गाइस। तो फ्रेंड्स आज की हमारी palak aloo की recipe आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, भर भर के लाइक कर देना, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि palak aloo की recipe आपको कैसी लगी, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सकें और इन्जॉय कर सके। फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से thank you so much. बड़े हो तो आशीर्वाद देना, ढेर सारा प्यार देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.